अस्सलाम वालेकुम my social media family. आज मैं बहुत इंपॉर्टेंट बात आप लोगों के साथ करने जा रही हूँ। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि फॉर्मर इंटीरियर मिनिस्टर, जी हाँ मैं बात कर रही हूँ ahsan iqbal साहब की, जो कि bhera bhera एक ऐसी जगह है जो कि मोटरवे के ऊपर है। वो कहीं जा रहे थे और रास्ते में आपको पता है क़याम ताम की जगह आती है जहाँ पर आप खाने पीने के लिए रुकते हैं, स्टे करते हैं। वहाँ पर वो रुके हुए थे और जैसे ही वो वहाँ पर रुके थे, एक फैमिली ने बहुत नाजेबा किस्म के नारे लगाना शुरू कर दिए और वो फैमिली जो थी वो पीटीआई की सपोर्टर थी। हम सब जमातों की जो है ना वो सपोर्ट भी करते हैं, इज़्ज़त भी करते हैं, हर एक का अपना नैरेटिव होता है, लेकिन उनका तरीक़ाकार बहुत गलत था। क्योंकि पहले ये हुआ करता था कि लोग जो होते थे वो किसी भी किस्म का नैरेटिव रखते थे, लेकिन अगर कोई रेस्टोरेंट में जा रहा है, अगर कोई शादी पे जा रहा है, कोई अपनी फैमिली के साथ है, तो कभी भी लोग इस तरह की जुर्रत नहीं करते थे कि पब्लिक प्लेस पे नारे लगाएं। लेकिन कुछ अरसे से माजरत के साथ ये कहना पड़ रहा है कि लोगों के अंदर ये बिल्कुल शर्म ख़त्म हो चुकी है। वो नहीं देखते कि कोई बंदा अपनी गाड़ी में है, कोई नहीं देखता कि कोई किसी के साथ जा रहा है, कोई ये नहीं देखता कि किसी की क्या प्राइवेसी है, कोई अपनी फैमिली के साथ है, कोई कहाँ खड़ा है, कोई रेस्टोरेंट में बैठा है। आपको याद होगा कुछ अर्सा पहले आबिद शेर अली भी खाना खा रहे थे लंदन में एक रेस्टोरेंट के अंदर, और वहाँ पर भी उनके साथ इस तरह की बदतमीज़ी हुई थी। ahsan iqbal को मैं कहूँगी कि सौ तोपों की सलामी देनी चाहिए। वो इस कदर ग्रेट इंसान है। सियासत के अंदर बहुत कहते हैं गंद होता है, लेकिन जो क्लीन लोग हैं जिनके ऊपर कोई अभी तक करप्शन का धब्बा नहीं है, उनमें से एक शुमार होता है ahsan iqbal का। ahsan iqbal जिस इलाके से ताल्लुक़ रखते हैं वहाँ पर अगर आप जाएँ तो आपको पता चलेगा उनकी रिप्यूट के बारे में, और आपको ये भी पता चलेगा कि वहाँ पे पाँच से छः मरतबा वो इलेक्ट हो चुके हैं, लोग उनके ऊपर इतना ज़्यादा ट्रस्ट करते हैं। लेकिन ahsan iqbal को आज से कुछ अर्सा पहले आपको याद होगा कि मज़हब की बुनियाद बनाकर उनके ऊपर खुदा न खास्ता तौहीन मज़हब का इल्ज़ाम लगाकर उनको गोली मार दी गई थी। और आपको याद होगा कि जब उनको गोली मार दी गई थी उसके बावजूद जब वो सेहतयाब हुए थे, इतनी तकलीफ़ उन्होंने काटी थी, तो उन्होंने ये कहा था कि मैं अपने मुजरिमों को मुआफ़ करता हूँ। ये एक बहुत बड़ी बात थी, बहुत बड़ी बात थी, वरना जिस इंसान की वजह से वो ज़िंदगी और मौत की कश्मकश से निकले थे उन्होंने उसको भी मुआफ़ कर दिया। और ये bhera में जो वाक़या पेश आया, ये जिस फैमिली ने किया था, इस फैमिली के कुछ मेंबर्स को मैं पहचान गई थी। इसमें से एक मेंबर ऐसा था जो आपको यहाँ पर नज़र आ रहा है, उस मेंबर का ताल्लुक जो है यहाँ पे लाहौर लम्स यूनिवर्सिटी से है और उस शख्स का अपना यूट्यूब चैनल भी है और वो शख्स जो है वो पीटीआई का सपोर्टर है। ये कोई आम फैमिली नहीं थी। लेकिन एक बहुत अच्छी बात ये हुई कि इस फैमिली को अपनी गलती का एहसास हुआ। ahsan iqbal ने कहा कि मैं अगर चाहूँ तो इनके ख़िलाफ़ एक्शन ले सकता हूँ, लेकिन ahsan iqbal ने इनको मुआफ़ कर दिया। इंसानियत की फिर से एक खूबसूरत मिसाल कायम की।
अखलाकियात की आला मिसाल कायम की और उसके बाद आपने देखा कि अपने अखलाक से उन्होंने उन, उस फैमिली को जीत लिया। वो फैमिली जिन्होंने उनके ख़िलाफ़ नारे लगाए थे, बदजुबानी की थी, वही फैमिली नारोवाल पहुंची ahsan iqbal को मिलने के लिए और उनके सामने नदामत का इजहार किया, शर्मिंदगी का इजहार किया। और ना सिर्फ नदामत और शर्मिंदगी का इजहार किया बल्कि इस फैमिली ने ahsan iqbal से माफ़ी मांग कर बहुत बड़ी मिसाल कायम कर दी। हम एक पाकिस्तान एक ऐसे मुल्क में रहते हैं जहां ना रवादारी अब रही है, ना एक दूसरे की जो है ना टॉलरेंस रही है। यहाँ पर इस तरह के वाक़यात होने लग गए हैं कि थोड़े दिन पहले मैं एक ख़बर देख रही थी कि एक शख्स जिसके घर में उसकी बेटी का रिश्ता आया और रिश्ता पक्का भी हो गया, लेकिन जब उसे ये पता चला कि मैं एक फैमिली, मैं एक पार्टी को सपोर्ट करता हूँ, ये दूसरी पार्टी को सपोर्ट करते हैं, तो उसने अपनी बेटी का रिश्ता तोड़ दिया। ना सिर्फ रिश्ता तोड़ा बल्कि उन लोगों को अपने घर से निकाल दिया, ये कहकर कि आप दूसरी पार्टी के सपोर्टर हैं, आप यहाँ से निकल जाएँ। हमारे अंदर अदम बर्दाश्त जो है वो दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही है। ये वाक़या हमारे लिए एक बहुत बड़ी मिसाल है कि अगर आपके ख़यालात कुछ और हैं, सामने वाली पार्टी के ख़यालात कुछ और हैं, तो आप एक दूसरे को गालियाँ देने के बजाय, नारे लगाने के बजाय, ज़दोकोब करने के बजाय, हिरासा करने के बजाय एक दूसरे का एहतराम करें। और अगर खुदा न खास्ता कोई ज़्यादती करता है तो दूसरा उसको माफ़ कर दे, और दूसरा जो है वो जब शर्मिंदा होकर माफ़ी मांगता है तो वो सिर्फ केस नहीं जीतता बल्कि आपका दिल जीत चुका होता है। ahsan iqbal की भी मिसाल ऐसी ही है कि अगर वो एफ आई आर करते जैसे कि वो हक रखते थे, और फिर आपको पता है कि वो फॉर्मर इंटीरियर मिनिस्टर भी थे और आपको पता है कि उनका ताल्लुक नून लीग से है, उनकी अभी हुकूमत भी है, अगर वो चाहते तो वो एक्शन लेकर इस फैमिली के ख़िलाफ़ केस तो जीत जाते, लेकिन उन्होंने उनको माफ़ करके उनका दिल जीत लिया। और दिल, दिल जीतने का फ़ायदा ये हुआ कि वो फैमिली इतनी शर्मिंदा हुई कि वो उनके पास नारोवाल तक सफ़र करके गई, और ना सिर्फ सफ़र करके गई बल्कि उनके घर में बैठकर ahsan iqbal ने दोबारा से अपने ख़ानदानी होने का ये सबूत दिया कि अपने दुश्मनों को बैठकर उन्होंने खाना खिलाया, उनकी खातिर तवाज़ो की और बदले में उन्होंने उनसे माफ़ी मांगी। हम सबको भी इस वाक़े।